नमस्ते दोस्तो, मोटबीम हिंदी में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं एक ऐसी गाड़ी चला रहा हूँ जो सिर्फ आम जिता में नहीं बलकि बॉलिवुड में भी बहुत पॉपिलर है हाँ, ये वो गाड़ी है जो बॉलिवुड के टॉप कॉफ्स बाजी राव सिंगम, संग्राम भाले राव यानि सिंबा और अभी आने वाले सूर्यवंची चलाते है मैं बात कर रहा हूँ महिंद्रा की स्कॉर्प्यो की और आज इस वीडियो में मैं आपको ये गाड़ी की सारी अच्छाहिया और बुराहिया बताऊंगा महिंद्रा स्कॉर्प्यो की पहली अच्छाहिया है इसकी लुक्स और रोड प्रेसंस हाँ ये गाड़ी की डिजाइन थोड़ी पुरानी जरूर हो गई है लेकिन अभी भी बहुत अच्छी दिखती है गाड़ी की साइज और प्रोपोशन्स बहुत अच्छे है और इसी वज़े से इसको बहुत अच्छी रोड प्रेसंस मिलती है महिंद्रा स्कॉर्प्यो की दूसरी अच्छाहिया है इसका 2.2 लीटर M-Hawk डीजल एंजिन हाँ ये पुरानी स्कॉर्प्यो में 120 होस्पावर जनरेट करता था बड़ अभी ये नई वाली में 140 होस्पावर प्रेड्यूस करता है ये एंजिन काफी अच्छी परफार्मंस देता है सेटी ड्राइविंग और हाइविड ड्राइविंग में और इसकी फ्यूल एफिशेंसी भी बहुत अच्छी है महिंद्रा स्कॉर्प्यो की तीसरी अच्छाहिया है इसकी ओफ रोड एबिलिटी हाँ ये गाड़ी ओफ रोड इंग बहुत अची तरीके से कर लेती है और इसमें कोई भी आपस्टैकल्स पर अप लेके जाओ इसे तो ये इसको आसानी से पार कर देगी हाँ हम जो गाड़ी चला रहे है वो टू वील ड्राइव है पर इसके पहले हम लोग में फो वील ड्राइव भी चलाई थी और हम बहुत खुश थे उसकी ओफ रोड इंग से बहुत कमें मार्केट में अब हम बात करेंगे महिंदरा स्कॉर्फियों की खामियों के बारे में ये गाड़ी की पहले खामी ये है कि इसमें एक आटोमाइटिक गेरबॉक्स नहीं आता स्कॉर्फियों की जो पुरानी वर्जिन थी उसमें आपको एक डीजल एंजिन के साथ आटोमाइटिक गेरबॉक्स दिया जाता था लेकिन ये वाली मॉडल में वो आटोमाइटिक गेरबॉक्स नहीं आता और ये काफ जादा bounciness feel होती है ये गड़ी की तीसरी खामी है इसके इंटीरियर की fit and finish इंटीरियर में कोई-कोई ऐसे components है जिसकी quality अच्छी नहीं है और ये parts काफी easily टूट जाते है या निकल जाते है जैसे कि हमने देखा इसका glow box में खोल रहा था तो glow box ही पूरा नीचे गिर गया सिफ ये ही नहीं इंटीरियर में आपको बहुत सारी जगाओं पे rough edges मिलते है महिंदर स्कॉर्पियो की चौती खामी है इसके ergonomics ergonomics के मामले में ये गाड़ी मार खा जाती है सपोस्ज जब आप driver street पे बैटे हो और आपको door pocket से कुछ निकालना हो तो आपका हाथ वहाँ easily नहीं जाता और आपको दर्वाजा खोल के निकालना पड़ता है समा जब हम third row की बात करें इसकी third row की जो seats है वो side facing है और इतनी comfortable भी नहीं है साथी साथ third row seats में आपको seat belt नहीं मिलता तो मैंने अपनी तरफ से आपको बता दिये ये गाड़ी की सारी अच्छी बाते और बुरी बाते अगर आपको लगता है कि ये गाड़ी में ज़्यादा अच्छाईया है या ज़्यादा खामिया है तो हमें ज़रूर बताएं comment करके साथ ही साथ ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेर करे, कॉमेंट करे, लाइक करे और मोटर भी भिंदी को सब्सक्राइब करना ना बुले